नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक पार फिर से हमारी चैनल में दोस्तो उत्रखंड के CM तीरस सिंगरावत को लेकर एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है अब दोस्तो BJP का तीरस सिंगरावत के उपर से पूरी तरह से विश्वास उठ गया है और इसका नतिया जो नेखने को मिल रहा है वो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है जी हाँ BJP को नहीं है यकीन की चुनाओ जी सकते हैं तीरस सिंगरावत ले सकती है CM बदलने का फैसला दोस्तो उत्राखंड में अगले साल विधान सभा चुनाओ होने है ऐसे में सियासी गलियारों में फिर से चर्चा तेज हो गई है कि भारती जंता पार्टी हाई कमान फिर गुद्धवार को भाजपा अध्यक्ष जेपी नंडा और गिरह मंतरी अमिस साहते मुख्य मंतरी तीरस सिंगरावत से मुलाकात करेंगे दा इंडियन एक्सप्रेस में छपे कॉलम दिली कॉंफिडरेसन के मुताविक भाजपा हाई कमान को यकीन नहीं है कि तीरस सिंग रावत चुनाओ जी सकेंगे रावत ने अप्रेल में इस पहाड़ी राज्य की बागडोर सम्हाली थी ऐसे में उन्हें 10 सितंबर से पहले विधायक बनना होगा क्योंकि इसकी 6 महिने की अवधी समाप्त हो रही है और यह भाजपा नेतितों की रातों की नींध हराम करता दिख रहा है रावत ने बुधवार देर साम भाजपा अध्यक्ष जेपी नड़ाओ और गिरह मंतरी अमिस्ता के साथ बैठक की लेकिन उनके भविस्य पर कोई अंतिम फैसला नहीं हो पाया है अंतिम समय में चुनाओ से बचने के लिए भाजपा नया मुख्य मंतरी निउक्त कर सकती है ऐसे में पार्टी के सामने अन्य विकल्पों को देखते हुए कई उमिदवारों ने खुद को राष्टी राजधानी में तैनात कर लिया है ऐसा लगता है कि पार्टी नेति तो उम चुनाओ के लिए जल्दबाजी करने के मूड में नहीं है क्योंकि यह निस्कर से निकाला है कि गंगोतरी की सीट रावत के लिए सुरक्षित नहीं है BJP की राज्य इकाई को भी पता नहीं है कि क्या हो रहा है क्योंकि वहां के नेताओं को जाहिर तोर पर लूप में नहीं रखा गया है हाला कि एक वर्ग ने सुझाओ दिया है कि राज्य की चुनाओ को आगे बढ़ाया जा सकता है लेकिन पार्टी नेती तो स्पस्ट रूप से अभी इस पर फैसला नहीं ले पा रही है तो साफ है कि BJP का अब तिरत सिंग रावत पर से विश्वास उठने लग गया है और निश्जी तोर पर जो उत्राखंड में 2022 में चुना होगा उस पर कोई और दोस्तों आप सभी को CM पत के लिए BJP की तरफ से लड़ता हूँ नजर आ सकता है तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धनिवाद